नमस्कार दोस्तों, आपके सामने एक स्क्रीन पर एक वॉलपेपर दिख रहा होगा जो कि अब हम टीवी पर सेट करेंगे और देखेंगे कि टीवी पर ये कैसा दिखता है। तो आज के वीडियो में लेकर आया हूँ कि जीएक्स के जो बोर्ड आते हैं उसमें हम लोगो कैसे चेंज करें, जो कि बूट लोगो होता है। हम टीवी स्टार्ट करते हैं, सेट टॉप बॉक्स जैसे ही हम चालू करते हैं तो हमारे सामने एक कंपनी का लोगो नज़र आता है, जो जो कंपनी का हमने सेट टॉप बॉक्स खरीद रखा है। लेकिन ये जीएक्स के बोर्ड में होता है और दूसरे बोर्ड में भी होता है। तो आज का वीडियो हम जीएक्स के board G S double six zero five set top box है, जो कि सॉलिड पगारिया और भी बहुत सारी कंपनियों में आ रहे हैं ये। तो इनके हम बूट लोगो कैसे चेंज करें, आज का वीडियो इसी के ऊपर। तो आपके सामने स्क्रीन पर दिख ही रहा होगा, तो सब्सक्राइब आप कर ही लेना, बेल आइकन दबा देना, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक जॉन नाम से एक फोल्डर है, ये वाला फोल्डर तो आपको दिखाई दे रहा होगा। एक मिनट मैं आपको बता देता हूँ। तो जॉन नाम से ये फोल्डर है, ये हम स्क्रीन पर इस तरह रख लेते हैं और एक फोल्डर हम स्क्रीन पर इस तरफ रख लेते हैं सामने। तो हमें इसी पर काम करना है। तो सबसे पहले मैं आपको लिए बता दूं कि जो भी मैं सॉफ्टवेयर दे दूंगा तो आपको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। आप डाउनलोड करने के बाद जैसे जैसे मैं करता चलूँगा आप वैसे ही कर लेना, बहुत ही आसानी से आपका लोगो सेट हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, अपना सेट टॉप बॉक्स को ऑन करना है और डंप फाइल आपको निकाल लेनी है जी एक्स के बोर्ड की। जैसे कि यहाँ पर देखिए बैकअप ऑल लिखा है, तो मैंने क्या है कि एक डंप फाइल अपनी सेट टॉप बॉक्स की निकाल ली है। तो निकालने के बाद आपको वो बिन फाइल मिल जाएगी। तो बिन फाइल आपको क्या करना है, कंप्यूटर में कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर यहाँ पर रख दीजिए। रखने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, एक सॉफ्टवेयर मैं आपको दूंगा तो उसमें आप कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको कुछ तैयारी करना होगी। तैयारी के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक फ़ोटोशॉप खोलना पड़ेगा। फ़ोटोशॉप में आप अपनी अपने हिसाब से आप आप अगर जो भी जिस तरह की भी फ़ोटो बनाना चाहते हैं आप बना लीजिए फ़ोटोशॉप से बहुत ही आसानी से, और फुल एचडी बना लीजिए। उसके बाद हम एडिट कर लेंगे तो उसके साइज़ हम बाद में डिसाइड करेंगे। तो जिस तरह से मैंने ये वाली फ़ाइल बनाई है जो तो आपके सामने दिख रही होगी कि मैंने एक डेस्कटॉप पर जो फाइल बनाई है, एक फ़ोटो फाइल आप भी बना सकते हैं। तो मैंने यह फाइल बनाई है यहाँ पर जॉन नाम से। तो यहाँ पर देख लीजिए फ़ोटोशॉप में ये ओपन हो चुकी है और मैंने ये जॉन नाम से एक फ़ाइल है जो कि डेस्कटॉप पर सेव है। लेकिन ये फाइल का अगर साइज़ की बात करें तो अब हम देख लेते हैं कि साइज़ क्या है। तो सबसे पहले आपको फ़ोटो बनाना है और बैकअप लेना है। ये दो काम अगर आपने कर लिए तो उसके आगे की प्रोसेस अब मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले फ़ोटो की प्रॉपर्टीज देखिए कि प्रॉपर्टीज कितनी आ रही है। तो प्रॉपर्टीज की बात करें तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक सौ अट्ठावन के बी की ये फाइल है, लेकिन एक सौ अट्ठावन के बी सपोर्ट नहीं करता है दोस्तों। तो हमें तिरसठ के बी से कम की फाइल रखना है, तभी हमारे सेट टॉप बॉक्स में लोगो सेट होगा।
तो ये सबसे पहले आपको एक वॉल वॉलपेपर फ़ोटो बना लेनी है और विशेष तौर पे मैं आपको बता देता हूँ कि ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, केवल इसलिए बना रहा हूँ, उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत अच्छा है जो लोग क्या है शॉपकीपर हैं, दुकान वगैरह चलाते हैं और सेट टॉप बॉक्स सेल करते हैं, तो वो चाहते हैं कि हमारी टीवी टीवी कोई भी चालू करे तो हम जो सेट टॉप बॉक्स सेल कर रहे हैं तो स्क्रीन पर केवल वही दिखे, हमारा मोबाइल नंबर या हमारी शॉप का नाम वगैरह दिखे, जिससे कि सामने वाला जो भी बंदा हमारे सेट टॉप बॉक्स खरीदता है तो हमसे कॉन्टैक्ट बहुत आसानी से कर सकता है। खासतौर पे ये सुविधा केवल उन्हीं लोगों के लिए है, लेकिन इसका यूज बहुत से लोग करने लगे हैं, तो आप भी कर सकते हैं। तो हमने क्या किया, एक बैकअप फाइल बनाई, एक फ़ोटो बनाई, फ़ोटो भी हम इसी में कॉपी कर लेते हैं दोस्तों। ये हमारा न्यू फोल्डर एट नाम से जो कि हमने डेस्कटॉप पर बनाया हुआ है, तो यहाँ पर हमने फ़ोटो भी रख ली है और कुछ ये सॉफ्टवेयर भी है। तो हमें क्या करना है सबसे पहले दोस्तों कि ये फ़ोटो है ना, इसका साइज छोटा करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर राइट ये रियोट सेटअप देखा, आर आई ओ टी सेटअप लिखा हुआ है, तो ये मैं सॉफ्टवेयर आपको दे दूंगा, तो डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद इसी सॉफ्टवेयर पर काम करना है सबसे पहले हमें। तो हम यहाँ पर देखिए मैंने इंस्टॉल कर रखा है, तो डेस्कटॉप से मैंने इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लिया। आप यहाँ पर सेटअप इंस्टॉल कर सकते हैं जिससे कि वो डेस्कटॉप पर आ जाएगा। अब हमें क्या करना है, ओपन फाइल करना है, जो भी हमें फाइल एडिट करना है। तो हमने डेस्कटॉप पर याद रखें कि मैंने एक एट फोल्डर में कॉपी कर लिया था जॉन नाम से। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ एरर वगैरह दे रहा है कि फाइल ज़्यादा बड़ी आ रही है। तो यहाँ पर देखिए एक सौ अट्ठावन के बी और यहाँ पर देखिए एक सौ सतहत्तर के बी लिखा हुआ है, लेकिन हमें तिरसठ के बी की करना है। तो नीचे से आप खिसका कर तिरसठ के बी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बयासी हो चुका है, सत्तर हो चुका है और ये सत्तावन हो चुका है। सत्तावन के बी बहुत है, तिरसठ से थोड़ा कम ही है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना आप कर सकते हैं। करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर गए और सेव एस में अपनी फाइल यहाँ पर सेव करना चाहते हैं वहाँ पर सेव कर लीजिए। मैं डेस्कटॉप पर एट नंबर फोल्डर में ही करते हैं जहाँ से हमने अभी ये सेव की थी। अब इसको हम क्या कर लेते हैं, स्मार्ट नाम से सेव कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम देख लीजिए स्मार्ट नाम से जेपीजी फाइल सेव कर रहे हैं दोस्तों, जेपीजी आपको सेव करना है। तो हमारे देखिए न्यू फोल्डर एट में हमारी दो फाइलें आ चुकी हैं, एक तो जॉन नाम से, एक स्मार्ट नाम से। तो स्मार्ट नाम का हम प्रॉपर्टी देख लेते हैं पहले कितनी आ रही है। तो यहाँ पर देखिए सत्तावन के बी आ रही है और जॉन नाम से अगर हम बात करते हैं तो जॉन नाम की हमारी एक सौ अट्ठावन के बी है, जो कि सपोर्टेड नहीं है, ये सपोर्ट नहीं करेगी। अब ये काम अगर कर लिया आपने तो आपको आपको ये ये सॉफ्टवेयर की आवश्यकता नहीं है। अब मैं आपको एक सॉफ्टवेयर और दूंगा, N C I T. N C I T ये वाला सॉफ्टवेयर है जिसमें जिसके द्वारा हम फर्मवेयर को फर्मवेयर में अपने वॉलपेपर सेट करेंगे। तो इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर एक आइकन दिखाई दे रहा होगा, तो ये आइकन पे डबल क्लिक करेंगे तो ये ऐसा खुल जाएगा। इस तरीके की स्क्रीन आपके डेस्कटॉप पर सामने आएगी। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लोड, यहाँ पर नीचे लोड बटन दिख रहा होगा, तो लोड बटन आप जैसे ही क्लिक करोगे तो हमारे लिए एक फोल्डर माई कंप्यूटर खुल जाएगा। इसमें आपको क्या करना है, जो हमारी बैकअप फाइल है, जैसे कि न्यू फोल्डर के अंदर हमारी बैकअप फाइल थी दोस्तों, तो हमने बैकअप ऑल वाली फाइल ओपन कर लेना है। यहाँ पर हमने ओपन कर ली।
ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। यहाँ पर अगर आप डिफ़ॉल्ट कोई सेटिंग वगैरह ट्रांसपेरेंसी कोई सेट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। और यहाँ पर फ्रंट पैनल की जो की वगैरह है वो भी आप चेंज कर सकते हैं, करना चाहें। और रिमोट अगर वर्क नहीं कर रहा है तो रिमोट भी वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको, आज केवल लोगों के लिए। तो यहाँ पर देखिए लोगो आइकन दिख रहा होगा, तो लोगो आइकन में जाने के बाद आपको सबसे पहले क्लियर कर लीजिए, जो पुराना लोगो है वो क्लियर हो चुका है। ठीक है दोस्तों, और न्यू ब्राउज में जाएंगे हम। ब्राउज में जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा जो डेस्कटॉप पे एट नंबर फोल्डर है उसमें एक जॉन नाम से था, तो जॉन नंबर जॉन नाम एक सौ अट्ठावन के बी का था जो सपोर्टेड नहीं है। देखिए एरर दे रहा है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, जो स्मार्ट नाम से एक अट्ठावन के बी के आसपास जो बनाया था वो सपोर्ट करेगा। तो यहाँ पर देखिए सपोर्ट कर लिया है क्योंकि ये तिरसठ के बी से कम का है। यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि तिरसठ के बी से कम की फाइल होनी चाहिए तभी आपकी सपोर्टेड रहेगी। बस आपको इतना कर लेना है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पर सेव करेंगे, सेव जैसे बटन क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर वो फाइल जो अभी हमने अपलोड कर ली है और जो बैकअप फाइल है वहीं पर यहाँ पर आप कहीं पर भी सेव कर लीजिए। मान लीजिए मैं यहाँ पर कुछ भी लिख देता हूँ, मान लीजिए एस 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 लिख देता हूँ, एस एस नाम से, और यहाँ पर देखिए नीचे बिन लिखा है और सेव हो जाएगी। सेव होने के बाद हमारी ये फाइल आ जाएगी दोस्तों कहाँ पर, न्यू फोल्डर एट में। जैसा कि अब देख लीजिए हमारी दो फाइलें आ चुकी हैं, एक तो आ गई हमारी बैकअप ऑल और दूसरी आ चुकी है ट्रिपल एस। तो ट्रिपल एस देखिए चार एम बी की है और ये भी चार एम बी की, अपनी फर्मवेयर भी ये सेम हो चुकी है। जो बैकअप ऑल थी दोस्तों वो हमने एक डंप फाइल थी, और जो हमने डबल ट्रिपल एस जो अभी फाइल बनाई है वो वाली फाइल हमने एडिट करके वॉलपेपर लगाकर बनाई है। अब आपको कुछ नहीं करना है, ये वाली फाइल सीधे सीधे आप पेन ड्राइव में डालिए और अपने सेट टॉप बॉक्स को अपडेट कर दीजिए, आपके सामने ये वॉलपेपर दिख जाएगा दोस्तों बहुत ही आसानी से। इसी तरह से आप कर सकते हैं जी एक्स के बोर्ड आसानी से आप एडिट कर सकते हैं। आगे के और भी है एडिटिंग सिस्टम, वो मैं आपको बताऊंगा, रिमोट वगैरह कैसे पेयर करते हैं, इसके अलावा और भी चीज़ें आइकन वगैरह कैसे चेंज करते हैं, वो मैं धीरे धीरे करके सारी चीज़ें बताता चलूँगा। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Subscribe जरूर कर लेना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि और लोगों को भी पता चल सके कि हाँ कैसे एडिट वगैरह होता है, वॉलपेपर हम कैसे सेट कर सकते हैं। Thanks for watching, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।